हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करूंगा Mealy machine के बारे में। इससे पहली वीडियो में मूरे मशीन पे टोटल डिस्कशन कंप्लीट किया, तो पूरी प्लेलिस्ट में आपको शानदार तरीके से एक एक लॉजिक देखने को मिलेगा। अब अगर मूरे मशीन की बात के बाद Mealy machine पे डिस्कशन शुरू करूं तो देखिए, सबसे पहले बात समझिएगा, दोनों ही काइंड ऑफ सेम कैटेगरी की मशीन है, ऐसा नहीं कोई बहुत डिफरेंट आइडिया है, कुछ बारीक चेंज है। वो क्या चेंज है और उससे क्या बिहेवियर देखने को मिलता है, एक एक करके ऑब्जर्वेशन करूंगा। यहाँ पे एक बात हालांकि ध्यान रखो, आप ये बात बोल सकते हो काइंड ऑफ Mealy machine ना मूरे का थोड़ा सा इम्प्रूव्ड वर्जन है, तो मूरे के बाद मीले आया था, सो that is why भी वो बात आपको समझ भी आएगी, एफिशिएंट वर्जन है। जो काम में मूरे को ज्यादा स्टेट लगते हैं, मीले वो काम स्मार्ट तरीके से कम स्टेट में कर देता है। कैसे, गौर करिएगा। तो again this Mealy machine is also defined by six tuples. अच्छा, बाकी की सारी कहानी बिल्कुल सेम है, तो मैं पूरी प्रोसेस रिपीट नहीं कर रहा। लास्ट वीडियो में मूरे में हमने अच्छे से बात की है। Capital Q total number of states, sigma input alphabet, delta output output alphabet, small delta transition function, Q is the initial state. ये जो आउटपुट फंक्शन है लैम्डा, बस इसमें एक चेंज है। क्या चेंज है समझाता हूं। मूरे मशीन के अंदर आउटपुट क्या बताता है, स्टेट। हर स्टेट के साथ हम एक आउटपुट एसोसिएट रखते हैं, यही कहानी थी ना। बट मीले में ऐसा नहीं है सर, यहां पर आउटपुट क्या बताता है, again on a state Q taking input symbol sigma, then I'll tell you the output. यानी कि जैसे ट्रांजिशन हम लेते हैं तो यहाँ पर ट्रांजिशन के साथ आउटपुट एसोसिएट करते हैं। ऐसा हो सकता है कि मैं सेम स्टेट पे पहुंचूं, बट आप अलग रास्ते से पहुंचे, मैं अलग रास्ते से पहुंचा, तो आपका आउटपुट कुछ और और मेरा आउटपुट कुछ और। क्या मतलब है इस बात का, एग्जाम्पल से डिस्कस करता हूं। तो यहाँ पर आप देखेंगे, देखो यहाँ पे आउटपुट के दो कॉलम नजर आ रहे हैं टेबल में, है ना। तो आउटपुट इसका मतलब मैं ट्रांजिशन के साथ एसोसिएट कर रहा हूं, ना कि स्टेट के साथ। पहले इसको कन्वर्ट करके देखते हैं, बनाते बनाते बहुत सारी बातें सीख जाएंगे आप। तो यहाँ पर क्यू नॉट, स्टेट के साथ कोई आउटपुट नहीं है, अब गौर करना क्या कह रहा है। क्यू नॉट पे जीरो आया, क्यू नॉट पे जीरो आया, तो क्यू थ्री पर चले जाओ, ओके क्यू थ्री पर चले गए विद आउटपुट जीरो, तो that is how you write it, oblique करके। इसका मतलब Q1 पे अगर जीरो आएगा then you go to Q3, but साथ में ही बता रहा हूं कि आउटपुट जीरो होगा। अगर Q1 पे वन आए तो क्या करूं, Q2 पर चले जाओ, ओके अगर वन आया तो मैं Q2 पर चला गया और आउटपुट क्या है, जीरो। सो यही ऑब्लिक में जीरो लिख देता हूं। बात समझ आ रही है? आगे बढ़ो, ये आई थिंक वन ही होगा ना, और तो कोई ऑप्शन बचा नहीं, अभी ये मेरे को नजर नहीं आ रहा, जो भी है चलो विल सी. Q2 पर अगर जीरो आए तो क्या करें, I hope ये वन ही लिखा हुआ है, तो मैं वापस जा रहा हूं with output one like this. और अगर Q2 पर वन आए तो किधर जाना है, I am sorry ये जीरो वाला था ना, ये जीरो वाला है, ओके। और अगर वन आए तो क्या करना है, Q4 पे जाना है।
अगर वन आया तो Q4 पे जाना है, you go to Q4 with output zero, you write it down. अभी देखो Q3 पर जीरो आए तो कहाँ जाना है, Q3 पर जीरो आएगा Q2 पर जाना है, Q3 से ओके, तो ये एज बना देता हूँ। जीरो आया तो Q3 पर जाना है विद आउटपुट वन, और अगर Q3 पर वन आया इनपुट तो Q1 पे जाना है, ये वापस चले गए, Q1 पे जाना है with output one only. Finally Q4 का ट्रांजिशन, Q4 पे जीरो के लिए सेल्फ लूप है, लेकिन आउटपुट देखो क्या एसोसिएट कर रहे हैं, one, and then last is अगर वन आता है you go to Q3 but output associate कर रहे हैं जीरो। तो इस तरह से डायग्राम बनेगा। और जैसा मैं बात कर रहा हूं स्टेट्स के साथ नहीं, हम ट्रांजिशंस के साथ यहाँ पर आउटपुट डिफाइन कर रहे हैं। कोई पैटर्न ले लेता again, so let me take, शायद जो पहले हमने लिया था वो स्टेटमेंट ट्राई करें, वन जीरो let me से वन वन, ये पैटर्न ले लेते हैं। और अब मैं स्टार्ट करता हूँ क्यू नॉट से, माफ कीजिएगा यहाँ पर क्यू वन से स्टार्ट किया, क्यू वन से। अब यहाँ पर सबसे पहले गौर करो, इनिशियल स्टेट पर मैं कोई रेस्पॉन्ड नहीं करूंगा because sir state के साथ आउटपुट है ही नहीं, आउटपुट ट्रांजिशन के साथ है, उसी के साथ मेरे को बिहेव करना है। तो ठीक है, मैं एक एक करके आगे बढ़ता हूँ। Q1 पे वन आए किधर जाना है, there you see, Q1 पे वन आए तो आपको Q2 पे जाना है विद आउटपुट जीरो। तो मैं यही करूंगा, Q1 पे अगर वन आया तो मैं कहाँ गया, मैं गया Q2 पर, और ट्रांजिशन ही बता रहा है कि आउटपुट क्या आएगा, जीरो आएगा। Make a note of this. Now Q2 पे जीरो आया किधर जाओगे, Q2 पर जीरो आया तो आप वापस जाओगे Q1 पे, आप Q1 पे जाओगे और आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट आ रहा है वन, काइंड ऑफ उल्टा कर रहा है। Q1 पे अगर वन आया तो Q1 पे वन आया, फर्दर नीचे गेम खेल रहा है, नीचे आ गए दोबारा with output zero, okay. And Q2 पे वन आया, फिर आगे लेके जा रहा है। देखो Q2 पर वन आया तो आ, किधर लेके जा रहा है, Q4 पे, तो Q4 पे लेके जाएगा और ये वन का आउटपुट हो जाएगा zero. So there you see, again accept reject की बात ही नहीं है, इनपुट स्ट्रिंग वन जीरो वन वन पे आउटपुट स्ट्रिंग क्या मिल रहा है, जीरो वन जीरो जीरो। ये एक बेसिक फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग है। क्या चीज आपने ऑब्जर्व की होगी, नोट डाउन करिएगा। अगर इनपुट स्ट्रिंग का लेंथ n है Mealy machine में, तो वो इनिशियल पे फालतू रेस्पॉन्ड करने वाली बात खत्म हो गई। यहाँ पर आउटपुट स्ट्रिंग का लेंथ भी एग्जैक्टली n होगा, four four, yes. And then again, क्या Mealy machine नल स्ट्रिंग पे रिस्पॉन्ड करती है? नहीं, मीले नल पे रिस्पॉन्ड नहीं करता। क्यों? क्योंकि मीले स्टेट पे रिस्पॉन्ड ही नहीं करता, मीले ट्रांजिशन पे रिस्पॉन्ड करता है। ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है जो यहाँ पर I think हमें समझ आया होगा। अभी और अगर नेक्स्ट लेवल क्लैरिटी लेनी है तो क्या करें, एक काम करें, वो सारे केसेस जिसके लिए हमने मूरे मशीन बनाई, अगर उन सबके लिए मीरे बना ले तो बात खत्म हो जाएगी। एक ही चीज के लिए, क्योंकि दोनों सैंपल आपके दिमाग में चलेंगे तो उससे नेक्स्ट लेवल क्लैरिटी आपको आ ही नहीं सकती। वही करने की कोशिश करता हूँ। ये सारे पैटर्न लास्ट वीडियो में हमने सॉल्व किए। ये पैटर्न अगेन क्या कह रहा है, इनपुट ए बी के टर्म्स में होगा, आउटपुट जीरो की टर्म्स में होगा, और मेरे को हर ए के लिए वन चाहिए, मैं वन में काउंट करूंगा। यहां पर देखो एक और लिबर्टी मुझे मिलती है, वो क्या, क्योंकि आउटपुट स्टेट के साथ एसोसिएट ना होके ट्रांजिशन के साथ स्टेट है, तो मेरे पास पूरा एडवांटेज यहां पर हो जाता है। बोलो क्या करने का एडवांटेज हो जाता है, सेम स्टेट से मल्टीपल आउटपुट एसोसिएट करने का। तो आप मुझे बताना मुझे दो स्टेट लगाने की जरूरत है भी कि नहीं, मैं क्या कर सकता हूं, जब भी ए आएगा उसको मुझे वन में कन्वर्ट करना है, जब भी बी आएगा उसको मुझे जीरो में कन्वर्ट करना है, दैट विल बी ऑल। तो देखो वो काम जो मूरे में करने में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है, फिर भी सोचना पड़ता है, यहाँ काम कितनी आसानी से हो रहा है, डायरेक्टली मैं इसको कन्वर्ट कर पा रहा हूँ, इजंट it? आसान केस है। आगे देखो ये क्या था, ए बी, ए बी का स्ट्रिंग वाला पैटर्न चेक करना था। अच्छा चलो यहाँ भी ट्राई करता हूँ, वीडियो पॉज करो बीच में, बना के देखो। हर ए बी के लिए क्या चाहिए मेरे को, फॉर एवरी ए बी मेरे को वन चाहिए, ठीक है। तो ए बी का पैटर्न है, साइकिल है, ठीक है। अगर ए आया, फिलहाल तो जीरो जनरेट करता हूँ, क्यू वन पे आपको ले जाता हूँ। अभी ये साइकिल बना लूं क्या लाइक दिस, मुझे बताओ काम करेगा क्या? मेरे ख्याल से यहाँ भी तीन स्टेट की जरूरत नहीं पड़ेगी। So for A let me generate a zero, for B I generate a one. मेरे ख्याल से परफेक्ट काम करना चाहिए, हालांकि डीएफए है तो जल्दबाजी नहीं करूंगा, इसे कंप्लीट करता हूं। क्यू नॉट पे बी आए तो जीरो जनरेट करते रहो, एक ए के बाद अगर और ए आए तो भी जीरो जनरेट करते रहो, क्या प्रॉब्लम है? अल्टीमेटली जैसे वन आएगा, जैसे बी आएगा, हर ए बी के लिए, हर ए बी के लिए वन जनरेट होता रहेगा। तो यहां पर भी आप देखोगे जिस तरह से हम इम्प्रोवाइज कर रहे हैं, आइडिया समझ रहे हैं, पहले से बहुत आसान है और शानदार तरीके से पैटर्न काम करता है। एक आखिरी केस जो हमने समझा था, क्या केस था सर, कि एंड में, या तो मजा ही आ जाएगा आपको भी गौर करिएगा, एंड में अगर वन जीरो हो तो आखिरी सिंबल ए होना चाहिए आउटपुट का, अगर इनपुट में वन वन हो तो आई थिंक बी होना चाहिए, और बाकी अदरवाइज सारे केस में सी होना चाहिए। चलिए इसको एक बार ट्राई करते हैं। एक बात तो पक्का है, आगे बढ़ने के लिए सेकंड लास्ट में जैसे हमने ऑब्जर्व किया था वन होना जरूरी है, ठीक है। तो क्यू नॉट पे अगर वन आया तो मैं आपको कहाँ लेके जाऊंगा, मैं आपको लेके जाऊंगा क्यू वन पे, और यहाँ आउटपुट में सी ही रखूंगा, है ना। अब देखिएगा साइकिल के हिसाब से अगर वन आता रहे तो क्या जनरेट करूं फॉर एवरी वन, क्योंकि one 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 मेरे को बी चाहिए, और अगर जीरो आए तो वापस ले आता हूं but with output A, and I think that will be all. क्या दो स्टेट में पूरा काम खत्म हो रहा है? हाँ, और शायद वहां पे मैं चार स्टेट लगे थे, है ना, और कुछ हो सकता है। हाँ, अगर जीरो आए तो इनिशियल पे घुमाते रहो विद आउटपुट सी, वन आया आगे लेके जाओ, उसके बाद जीरो आए तो ए से वापस लाओ, वन आए तो वहीं रखो। दिस इज डन, परफेक्ट बना, कोई दिक्कत नहीं, आप चेक करके देख लो।
है ना। So this is idea of Mealy machine. और जो मैं आपसे लास्ट वीडियो में बात कर रहा था कि क्यों मीले रिलेटिवली बेटर है, थोड़ा सा इंप्रूव्ड वर्जन है, that is a reason. अभी खुद बना के देख लिया, दोनों किसी भी लॉजिक के लिए दोनों मशीन बनाओगे आपको पक्का समझ आएगा कि नहीं यार मीले बेटर काम कर रहा है, है ना। दोनों डीएफए हैं। अब एक चीज रह गई सर, पावर अगर सेम है कंपैरिजन कैसे करते हैं, कैसे कन्वर्ट करेंगे मूरे को मीले में या मीले को मूरे में। एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेता है, क्वेश्चन इस पे आ जाता है, you know ISRO है, डीआरडीओ है, बार्क है, इस तरह के एग्जाम में वन मार्क क्वेश्चन पूछ लेता है प्रॉपर्टी के ऊपर। नेक्स्ट वीडियो में उसके ऊपर बात करूंगा पूरी क्लैरिटी के साथ, दोनों का कंपैरिजन भी करके दिखाऊंगा। और हर वीडियो कंप्लीट है। अभी मीले मुझे नहीं लगता इसके बाद और कहीं आपको झक मारने की जरूरत है, खत्म हो गई बस ये बात, यही है Mealy machine. Yes, CSIT वालों की बात कर रहा हूं, बाकी तो अब डिटेल में किसी को पढ़ना तो पढ़ सकता है जाके। चलिए सर, यहां तक आए हैं, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। डेली अपडेट्स लेके आता हूं आप लोगों के लिए, डेली वीडियो हम अपलोड करते हैं और हर टॉपिक पे धीरे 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 कंटेंट लेके आते रहेंगे। मैं और मेरी पूरी टीम पूरी तत्परता से you know लगी हुई है आप लोगों के लिए बेस्ट से बेस्ट कंटेंट लाने के लिए। Thank you so much.
दोस्तों अगर आप मुझसे सारा सिलेबस डेली थ्री आवर्स लाइव पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, रेफरल कोड यूज करिए K G Y T ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।